चुनावी किस्से में आज बात उन्नीस सौ चौरासी के उस चुनाव की होगी, जब एक भाई ने अपनी बहन का सियासी पांसा पलट दिया। इससे न केवल बहन को झटका लगा, बल्कि मां की उम्मीदों पर पानी भी फिर गया। बाद में यही बहन राजस्थान की दो बार मुख्यमंत्री बनी। न केवल मुख्यमंत्री बनी, बल्कि भाजपा में एक तेज तर्रार नेता के तौर पर अपने आप को स्थापित किया। हम बात कर रहे हैं vasundhara raje सिंधिया और उनके भाई माधवराव सिंधिया की। उन्नीस सौ चौरासी के लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका था। चंबल क्षेत्र की अहम लोकसभा सीट भिंड दतिया में भी चुनावी बयार बह रही थी। इंदिरा गांधी की हत्या के बाद ये पहला आम चुनाव था। राजमाता विजय राजे सिंधिया ने उन्नीस सौ चौरासी में भिंड दतिया सीट से अपनी बड़ी बेटी vasundhara raje सिंधिया को चुनाव में उतारा था। ये vasundhara raje का पहला चुनाव था। उन्नीस सौ इकहत्तर के लोकसभा चुनाव में इसी सीट से विजय राजे सिंधिया भारतीय जनता के टिकट पर चुनाव जीत चुकी थीं। ऐसे में राजमाता अपनी बेटी वसुंधरा की जीत को लेकर बिल्कुल आश्वस्त थीं। इस बीच चुनावी मैदान में vasundhara raje के भाई माधवराव सिंधिया की एंट्री होती है। अपनी बहन के खिलाफ उन्होंने दतिया राजघराने के कृष्ण सिंह जूदेव को चुनाव मैदान में उतारा। कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ रहे कृष्णदेव सिंह जूदेव के पास कोई राजनीतिक अनुभव नहीं था। vasundhara raje की तरह ये उनका भी पहला चुनाव था। vasundhara raje के चुनाव की कमान राजमाता विजय राजे सिंधिया ने संभाली, तो दूसरी तरफ कृष्णदेव सिंह जूदेव की चुनाव की कमान माधवराव सिंधिया के हाथ में थी। इंदिरा गांधी की हत्या के बाद देश भर में कांग्रेस के पक्ष में हवा थी। माधवराव सिंधिया ने भी आम लोगों के बीच कृष्ण सिंह जूदेव के पक्ष में खूब माहौल बनाया। कृष्ण सिंह जूदेव के आंसुओं ने भी चुनाव के समीकरण को काफी हद तक बदला। वो कई बार जनसभाओं में भावुक होकर उन्होंने जनता से वोट की अपील की। एक ऐसा ही किस्सा किला चौक का है। यहाँ कृष्ण सिंह जूदेव की आखिरी जनसभा थी। यहाँ वो लोगों के सामने रो पड़े थे और कहा था कि पहली बार चुनाव में हूं, दतिया राजघराने की इज्जत आपके हाथों में है। उधर क्षेत्र में सभी को उम्मीद थी कि वसुंधरा ही जीतेंगी, मगर कृष्ण सिंह जूदेव की अपील ने जनता के दिल में इस कदम घार किया कि उन्होंने vasundhara raje को सतासी हजार चार सौ तीन मतों से हरा दिया था।